Hello friends, Surin solid construction में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सुजा सुरीन और मैं आपके पास लेकर आती हूँ नए नए घर के डिज़ाइंस जो आपको हेल्प करता है आपका नया घर बनवाने में और बना होता है बिल्कुल ही कम स्पेस पे। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आप मेरा चैनल पहले से देखते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर कर दें ताकि और लोगों तक हमारे ये वीडियो पहुँच सके। स्क्रीन पे ये जो घर आप देख रहे हैं सिर्फ और सिर्फ छत्तीस फीट बाई इकतीस फीट में बना हुआ है और काफ़ी खूबसूरती से बिल्कुल ही वास्तु के अनुसार ये घर बना हुआ है। आपको हम बता दें कि तीन कमरों का घर है और एक पार्किंग है। स्टेयर्स जो है वो आठ फीट की है, आठ फीट बाई तेरह फीट के स्टेयर्स हैं और स्टेयर्स के जस्ट नीचे से ही हमारा मेन एंट्रेंस है जो कि पड़ता है हमारा नॉर्थ ईस्टर्न साइड में। ये रूम है और ये जो रूम है पार्किंग से दो फीट की दूरी से बनाया गया है। ये आप देख सकते हैं, ये डाइनिंग एरिया है, ड्राइंग डाइनिंग एरिया। तो ये जो डाइनिंग ड्राइंग एरिया है पीछे से सिर्फ नौ फीट छः इंच का है और इसकी लंबाई चौदह फीट है और आगे की तरफ से ये चौदह फीट बाई अट्ठारह फीट का लंबा है। ये आप देख सकते हैं, स्टेयर के जस्ट नीचे से एंटर करके डाइनिंग हॉल में आप घुसते हैं और लेफ्ट साइड आपको एक कमरा देखने को मिलेगा और ये 18 फीट बाई 14 फीट का आपको ये डाइनिंग एरिया देखने को मिलेगा। ड्राइंग और डाइनिंग एरिया दोनों 18 फीट बाई 14 फीट का आपको देखने को मिलता है। ये है पार्किंग और पार्किंग जो है वो 13 फीट बाई 11 फीट की है। उसके जस्ट बगल में एक कमरा है जो कि आपको 11 फीट बाई 11 फीट का देखने को मिलता है। और ये डाइनिंग एरिया, ड्राइंग एरिया और ये मेन एंट्रेंस यहीं से आप एंटर करेंगे। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा ये कमरा जो कि है नौ फीट छः इंच बाई दस फीट छः इंच का और ये कमरा के बगल में ये पार्किंग एरिया जो कि है ग्यारह फीट बाई बारह फीट छः इंच का, साढ़े बारह फीट बाई ग्यारह फीट का पार्किंग एरिया है एक। और इसके जस्ट बगल में ग्यारह फीट बाई दस फीट का दूसरा कमरा आपको देखने को मिलता है। और फिर ये आपको मास्टर बेडरूम देखने को मिलता है जिसके साथ अटैच बाथरूम है जो कि है ग्यारह फीट बाई ग्यारह फीट का। तो ग्यारह फीट बाई ग्यारह फीट का ये कमरा है जिसके साथ आपको बाथरूम अटैच देखने को मिलता है। और ये बाथरूम जो है चार फीट छः इंच बाई सात फीट की बाथरूम आपको देखने को मिलती है। उसी के जस्ट बगल में कॉमन वॉशरूम है जो कि चार फीट छः इंच बाई सात फीट की है। और ये किचन है जो कि है ग्यारह फीट बाई आठ फीट का। और उसी के जस्ट बगल में आपको ये पूजा रूम भी देखने को मिलता है जो कि है फीट बाई दो फीट का, जो कि ईस्टर्न साइड में है। तो आपको हमारा ये प्लान कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक करें हमारे चैनल को, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ।